हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंग्लिश Word Akin की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Akin की Hindi में मतलब है सदृश, समान, बराबर। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की Hindi में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, for the first time in his life he felt something akin to pity for Krish. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है अपने जीवन में पहली बार उसने क्रिश पर दया करने जैसा कुछ महसूस किया। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Species of birds akin to those of Africa also occur in Celebes. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है अफ्रीका के समान पक्षियों की प्रजातियां भी सेलेबीस में पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। It is akin to saying you have a right to life but not a right to a heart. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है वो कहने के समान है कि आपको जीने का अधिकार है लेकिन दिल का अधिकार नहीं। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। This character appears to be akin to the Sabine. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है चरित्र सबाइन के समान प्रतीत होता है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Akin की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी इंग्लिश शॉर्ट Hindi में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।